Hello students, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में हम क्लास 5 Social Science का चैप्टर Natural Disasters करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में सीखेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और एक और बात, हम अपने चैनल LearningNotebook पर क्लास 5 Social Science का पूरा सिलेबस कवर कर रहे हैं, तो इस वीडियो के साथ-साथ आप हमारे चैनल LearningNotebook पर भी जाएं और उसे सब्सक्राइब जरूर करें। तो देखते हैं इस वीडियो में हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि what are Natural Disasters, फिर हम कौन-कौन से Natural Disasters कवर कर रहे हैं। Flood, tsunamis, earthquake, volcanic eruptions, landslides, ये सभी Natural Disasters हैं। इन सबको बहुत अच्छे से सीखेंगे हम। नेक्स्ट नेचुरल डिजास्टर होगा forest fire, then cyclone. और स्टूडेंट्स, एंड में मैं आपको दूंगी कुछ Important Questions इस चैप्टर के। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले टॉपिक से, what are Natural Disasters. Natural disasters are extreme forces of nature that result in death and destruction of lives of people and property. तो Natural Disasters क्या होते हैं? Natural Disasters एक ऐसे हादसे होते हैं जो नेचर की वजह से होते हैं, जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स यानी हमारी नेचर कॉज करती है, और उसकी वजह से क्या होता है, बहुत ही बड़े स्केल पर डिस्ट्रक्शन होती है, लोगों की भी और प्रॉपर्टी की भी। लोगों की डेथ हो जाती है और प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हो जाती है। तो ये होते हैं Natural Disasters. एग्जाम्पल्स क्या-क्या हैं Natural Disasters के? Cyclones, floods, droughts, forest fires, landslides, tsunami, earthquakes and volcanic eruptions. तो अब हम इन सभी Natural Disasters को एक-एक करके अच्छे से समझेंगे। तो पहला नेचुरल डिजास्टर है Flood. ये देखिए, ऐसी होती है Flood, कितने तेज बहाव से ये पानी आ रहा है और इतना सारा और इतना तेज पानी होता है कि अपने साथ ये सारी प्रॉपर्टी तो डिस्ट्रॉय करता ही है, और अगर कोई लोग इसमें फंस जाएं तो उन्हें भी बहा के अपने साथ ले जाता है।
So floods क्या होती हैं? When water level in a river rises above normal, it leads to a condition called floods. जब किसी भी रिवर में पानी का जो लेवल होता है वो नॉर्मल से ऊपर चला जाता है, जो यूजुअल लेवल होता है रिवर का, अगर वो पानी उससे ऊपर चला जाता है तो उसकी वजह से आती हैं फ्लड्स। क्या होता है कि वो एक्सेस जो पानी का है वो रिवर के किनारे तोड़ देता है और वो इन बैंक्स को क्रॉस करके प्लेन्स में एंटर कर जाता है वो सारा पानी, और उसकी वजह से सारी सिटी में, टाउन्स में, गाँव में कहीं भी Flood आ सकती है। अब है कि Flood क्यों आती है? What causes flood? Usually, large amounts of uncontrolled rain or excessive melting of snow can cause floods in rivers. कई बार बहुत ज्यादा बारिश होने की वजह से रिवर में बहुत पानी इकट्ठा हो जाता है, तो उसकी वजह से भी Flood आती। दूसरा रीजन ये हो सकता है कि पहाड़ों की जो स्नो है वो बहुत ज्यादा मेल्ट होके नीचे उनका पानी नीचे रिवर में इकट्ठा हो गया है, वो मेल्ट हो के नीचे आई हैं तो रिवर का जो लेवल है वो नॉर्मल से ऊपर चला गया है, उसकी वजह से भी Flood आ सकती है। और क्या रीजंस हैं Flood के? Cutting down of trees in large numbers leads to less water being absorbed by the ground. अब स्टूडेंट्स क्या होता है कि जो नदी के आसपास अगर ट्रीज होते हैं, अगर ट्रीज प्रेजेंट होते हैं, तो जब ये बारिश वारिश का पानी आता है तो काफी सारा पानी वो सॉइल जो होती है ट्रीज के आसपास वो ही एब्जॉर्ब कर लेती है। पर अब क्या होने लगा है, ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से बहुत ज्यादा स्केल पे डिफॉरेस्टेशन भी होने लग गई है, यानी बहुत सारे ट्रीज को लार्ज अमाउंट में, बहुत सारे ट्रीज को काट दिया जाता है। तो उसकी वजह से प्रॉब्लम क्या इकट्ठी हुई कि जब बारिश का पानी आया है तो नदी के आसपास ट्रीज ना होने की वजह से वो एक्सेस वाटर कहाँ चला गया है, नदी में ही चला गया है, सॉइल एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाई ज्यादा पानी। तो इस वजह से भी नदी का जो लेवल होता है वो नॉर्मल से ऊपर चला जाता है और फ्लड्स आ जाती हैं। तो फ्लड्स के इफेक्ट्स क्या-क्या होते हैं? पहला मेजर इफेक्ट जो होता है Flood का, that it often kills several people and animals. सबसे ज्यादा नुकसान ये लोगों को और एनिमल्स को पहुंचाता है। इतने ज्यादा पानी के प्रेशर से, इतने ज्यादा पानी से लोग नहीं बच पाते, बहुत से लोग और जानवर मर जाते हैं फ्लड्स की वजह से। दूसरा इफेक्ट है that it causes heavy damage to crops and houses.
जो एग्रीकल्चरल लैंड होता है वो सारा पानी में डूब जाता है, जिसकी वजह से सारी क्रॉप्स खराब हो जाती हैं। इसी तरह से जो घर होते हैं, घरों में पानी घुस जाता है और विलेजेस वगैरह में तो जहाँ पे कच्चा हाउसेस होते हैं वो कच्चा हाउसेस गिर भी जाते हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा डिस्ट्रक्टिव नेचर होता है Flood का। लोगों के साथ साथ ये प्रॉपर्टी को भी बहुत भारी नुकसान पहुंचाती है। नेक्स्ट इफेक्ट है Flood का, that transport and communication systems are disrupted. इसका मतलब है कि जैसे कि कई बार तो रोड्स ही टूट जाती हैं। अब सारी जगह अगर पानी ही पानी है तो क्या चलेगा, वहां कुछ नहीं चल सकता, बोट ही चल सकती है। और नॉर्मली सिटीज में हम लोगों के पास बोट्स तो होती नहीं, तो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम सारा टूट जाता है। इसी तरह से कम्युनिकेशन सिस्टम भी, जो हमारी टेलीफोन की जो वायर्स होती हैं या इलेक्ट्रिसिटी की जो वायर्स होती हैं, वो जो पोल्स होते हैं वो सब टूट जाते हैं। Then many waterborne diseases like cholera, malaria, dengue can spread in times of flood. जो पानी की वजह से, जिसमें मच्छर की वजह से जो डिजीजेस होते हैं जैसे कि कॉलरा, मलेरिया, डेंगू, ये फैल जाते हैं फ्लड्स में। तो फ्लड्स का ओवरऑल इफेक्ट बहुत ही बुरा होता है। लोगों के साथ साथ ये जानवरों को भी मार देती हैं, क्रॉप्स को भी, हमारी प्रॉपर्टी को भी। सो ओवरऑल बहुत ही डिस्ट्रक्टिव नेचर होता है फ्लड्स का। अब नेक्स्ट Natural Disaster है Tsunamis. तो ये देखिए, ये होती हैं Tsunamis. यहाँ पे ओशन में बहुत ही हाई हाई वेव्स बनती हैं और ये नुकसान पहुंचाती हैं कोस्टल एरियाज को। So what are tsunamis? Tsunamis are sudden, unexpected and giant ocean waves that can cause sudden movement of water. तो सुनामी क्या होती है? सुनामी बहुत बड़ी-बड़ी ओशन वेव्स होती हैं जो एकदम से बनती हैं, उन्हें एक्सपेक्ट नहीं करता कोई भी, वो सडनली अपने आप बनती हैं। और उसकी वजह से क्या होता है, जो ओशन का पानी होता है उसमें बहुत ज्यादा मूवमेंट क्रिएट होती है। They are also known as undersea earthquakes because they are caused by earthquakes under the sea. तो सुनामी किस वजह से होती है? वो होती है क्योंकि पानी के नीचे earthquake आ जाता है, तो इस वजह से जो पानी है वो बहुत तेज तेज उसमें मूवमेंट होनी शुरू हो जाती है और बहुत ऊंची ऊंची लहरें बनती हैं। और वो जब ऊंची ऊंची लहरें बनती हैं तो वो सी से बाहर आ जाती हैं, किनारों से बाहर आ जाती हैं और सारा आसपास का एरिया जो कोस्टल एरिया होता है वो उस पानी में डूब जाता है।
In 2004, there was a major tsunami in Indian Ocean which is considered as one of the deadliest natural disaster in history. 2004 ईयर में एक बहुत बड़ी सुनामी आई थी हमारे इंडियन ओशन में, जिसे कहा जाता है कि वो अभी तक की सबसे बुरी Natural Disaster है पूरी हिस्ट्री में। तो ये देखिए, इस वीडियो से मैं आपको दिखाऊँगी कि सुनामी के बाद क्या हालत होती है। ये देखिए यहाँ पे कैसे सारे घर टूट गए हैं, कितनी मैसिव डिस्ट्रक्शन हुई है। ये देखिए यहाँ पे सब कुछ टूट गया है। ये सुनामी जो होती है ये एकदम से विद इन मिनट्स इतनी ज़्यादा फ्लडिंग कर देती है आसपास के एरियाज में कि संभलना बहुत मुश्किल होता है, इतनी मैसिव डिस्ट्रक्शन करके जाती है। इसमें आप देख सकते हैं कि देखिए ये शिप है जो, ये लैंड पे आ गई है। जो शिप पानी में चल रही थी वो पानी के बहाव से लैंड पर आ गई है। कहीं आग लग गई है, लोग इतने मर जाते हैं, घर सबके टूट जाते हैं, बहुत मुश्किल है। ये बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्शन कॉज करती है लाइफ और प्रॉपर्टी का। So as I told you, these are effects of tsunamis, that it causes heavy flooding and disrupts power, communication and transportation. बहुत ज़्यादा Flood आ जाती है आसपास के एरियाज में और सारा कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम खराब हो जाता है, टूट जाता है। And it also results in large scale destruction of life and property in coastal areas. तो ये थी Natural Disaster Tsunami के बारे में। अब नेक्स्ट Natural Disaster है earthquake. A sudden shaking or vibrations of earth's surface is called an earthquake. तो earthquake क्या होता है? जब हमारी अर्थ की जो सरफेस है वो अपने आप सडनली बहुत ज़्यादा हिलने लग जाती है या वाइब्रेशंस क्रिएट होने लग जाती हैं, उसे कहते हैं earthquake. Generally earthquakes are caused when the tectonic plates rub against each other. अब अर्थक्वेक्स क्यों होते हैं? देखिए, हमारी जो अर्थ है वो बनी हुई है टेक्टोनिक प्लेट से। सारी जगह ये टेक्टोनिक प्लेट्स प्रेजेंट होती हैं और कई बार कुछ कारणों की वजह से ये टेक्टोनिक प्लेट्स हिल जाती हैं और जब वो हिलती हैं तो एक दूसरे को रब करती हैं, जिसकी वजह से earthquake आता है, पूरी धरती हिलने लग जाती है। ये मोस्टली स्टूडेंट्स ये होता है माउंटेनियस रीजन्स में। आपने न्यूज़ वगैरह में सुना भी होगा कि हमारे जो माउंटेनियस रीजन्स हैं, जैसे इंडिया में उत्तराखंड है और दूसरी उसमें वो नेपाल है, तो यहाँ पे ये अर्थक्वेक्स बहुत ज़्यादा आते हैं।
More and more earthquakes are happening due to human developmental and constructional activities. कई बार earthquakes जो होते हैं वो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज जो हम बार बार कंस्ट्रक्शन करते रहते हैं, चाहे वो हम पहाड़ों पे ही ज्यादातर कंस्ट्रक्शन अब चल रही है जैसे, तो उसकी वजह से earthquakes आते हैं। It is one of the reasons कि जिसकी वजह से earthquakes आ रहे हैं। Now next point is that an earthquake intensity is measured on Richter's scale. तो earthquake की इंटेंसिटी जो होती है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं भूकंप की तीव्रता, उसे मेजर करा जाता है with the help of Richter's scale. And device called seismometer detects the vibrations caused by earthquake. और वाइब्रेशन कितनी हुई है earthquake में, उसे मेजर करने के लिए सेस्मोमीटर यूज करा जाता है। अब न्यूज में आपने शायद सुना भी होगा कि कई बार वो कहते हैं कि earthquake की इंटेंसिटी थी 5.6, कभी कहते हैं 7.6। तो जो earthquake की इंटेंसिटी जब हम मेजर करते हैं, अगर वो 7 या 8 आ रही है रिक्टर स्केल पे, तो it can be really devastating. वो बहुत ही खतरनाक earthquake होता है, वो बहुत ज्यादा मास डिस्ट्रक्शन करके जाता है ऐसा earthquake. तो इस पिक्चर में देखिए कि कैसे घर सारे टूट जाते हैं earthquake के बाद। घर ही क्यों, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, कॉलेजेस सब डिस्ट्रॉय हो जाते हैं इस earthquake की वजह से। बहुत सारे लोग मर जाते हैं, बहुत सारे लोग इंजर्ड हो जाते हैं, तो बहुत नुकसान देता है earthquake. तो यही सारे इफेक्ट्स मैंने अभी आपको बताए हैं। Many buildings, houses, schools, hospitals get destroyed, people get killed और injured, roads can develop cracks which affects the transportation as well. Roads में भी, सड़कों में भी क्रैक्स आ जाते हैं जिसकी वजह से वहां से गुजरना मुश्किल हो जाता है। तो ये था natural disaster earthquake. Now next one is volcanic eruptions. ये वॉल्केनो यहाँ पे देख रहे हैं आप, कैसे इसमें से लावा बाहर आ रहा है सारा। ये जो रेड ऑरेंज कलर का आपको दिख रहा है इसे लावा कहते हैं। A volcano is an opening in the earth's crust through which molten rock called magma comes up on the earth's surface. तो स्टूडेंट्स, मैंने अभी आपको वॉल्केनो दिखाया कि वो कैसा होता है। अब क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स मैग्मा और लावा में कंफ्यूज रहते हैं, तो इसको मैं आपको क्लैरिफाई कर देती हूँ। देखिए, अर्थ के नीचे जो मिनरल्स और रॉक्स होते हैं वो मोल्टन स्टेट में होते हैं, तो वो मैग्मा होता है, उस स्टेट को कहा जाता है मैग्मा। अब जब वॉल्केनो इरप्ट होता है तो ये जो मैग्मा होता है ये बाहर आ जाता है और जब ये कहलाता है लावा।
Due to excessive heat and chemicals released during a volcanic eruption, a lot of mass destruction takes place. जब वॉल्केनो इरप्ट होता है तो उसमें से बहुत ज़्यादा हीट, गैसेस और केमिकल्स रिलीज होते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होती है, मास डिस्ट्रक्शन यानी बहुत ज़्यादा, बहुत लार्ज स्केल में आसपास के एरियाज में डिस्ट्रक्शन होती है। People living even far away from the volcano get affected by the heat and ash that comes out. अब वॉल्केनो के साथ साथ जैसे मैंने बताया हीट तो होती होती है, एशेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं जो पूरे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करते हैं और वो हवा के साथ दूर दूर तक फैल जाती हैं, गर्मी भी और एशेस भी। इसलिए जो लोग दूर भी रह रहे हैं वॉल्केनो से, काफ़ी दूर भी रह, रह रहे हैं, वो भी इफेक्ट होते हैं वॉल्केनो इरप्शन से। तो देखिए एक बार दोबारा इसको देखिए, ऐसे वॉल्केनो इरप्ट होता है और कैसे ये मैग्मा बाहर आ गया है और ये लावा बन के इधर बह रहा है। ये बहुत ज़्यादा आप देख सकते हैं इधर हीट, गैसेस, स्मोक ये पूरे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर देता है और ये इतना ज़्यादा गर्म होता है ये लावा, इसके रास्ते में जो भी आता है वो इसमें जल जाता है। तो ये बहुत ही मास डिस्ट्रक्शन क्रिएट करता है volcanic eruptions. Now let's see effects of volcanic eruptions. The damage is caused by advancing lava which engulfs whole cities. Habitats and landscapes are destroyed by lava flows. तो जैसे मैंने आपको बताया था कि जो ये लावा होता है, ये जो भी इसके रास्ते में आता है उन सबको अपनी चपेट में ले लेता है, इसलिए सारी जो वहाँ के सिटीज होती हैं वो खराब हो जाती हैं, बर्बाद हो जाती हैं। Volcanic gases cause respiratory illness like difficulty in breathing. तो जो वॉल्केनो से जो गैसेस निकलती हैं वो भी बहुत इफेक्ट करती हैं लोगों को, ब्रीथ करने में, सांस लेने में डिफिकल्टी आनी शुरू हो जाती है। तो ये है effects of volcanic eruptions. Now next natural disaster is landslides. देखिए ऐसी होती है Landslides. ये हमारे इंडिया में, ये उत्तराखंड वगैरह एरिया में ये Landslides काफी आती हैं। So what are landslides? The movement of rock, debris or earth down a slope is called landslide. तो स्टूडेंट्स, जब किसी पहाड़ का थोड़ा हिस्सा टूट के नीचे गिरने लग जाता है तो उसे लैंडस्लाइड कहते हैं।
अब क्या रीजन होता है कि ये Landslides होती हैं? Human activities like urbanization and deforestation can weaken a mountain and start a landslide. एक बहुत बड़ा कॉज Landslides का माना जाता है जो हमारी गलतियों की वजह से हो रहा है, हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से। वो क्या एक्टिविटीज हैं? अर्बनाइजेशन। अब आजकल हम पहाड़ों पे भी सिटीज को डेवलप करना चाहते हैं, तो इसलिए पहाड़ों को काट काट के, तोड़ तोड़ के हम कभी ब्रिज बना रहे हैं, हम कभी रोड्स बना रहे हैं, तो कभी हम पूरी सिटी को वहाँ एस्टैब्लिश करना चाह रहे हैं। ऐसे ही हम करते हैं डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन मतलब जब हम बहुत लार्ज स्केल में बहुत सारे ट्रीज को काट देते हैं। तो इन वजहों से क्या होता है कि जो वहाँ के माउंटेन्स हैं, हिली एरियाज में, माउंटेनियस रीजन्स में जो माउंटेन्स हैं वो वीकन हो जाते हैं, वो कमजोर हो जाते हैं और वो टूटना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से Landslides होती हैं। And these landslides can result in either a single rock fall or even toppling down a whole hill or mountain. तो इस Landslides में या तो कोई एक बड़ा पत्थर नीचे गिर जाता है या पूरा का पूरा हिल या माउंटेन भी टूट टूट के नीचे गिर जाता है। The force with which a landslide occurs causes a lot of destruction. तो ये एक तो सबसे पहले ये इतना सडनली होती है ये लैंडस्लाइड और इतनी ज़्यादा फोर्स से होती है कि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होती है, लोगों को संभलने का मौका नहीं मिलता। ये देखिए, ये Landslides के बाद की फोटो है। यहाँ पे ये जो सारी कार्स हैं ये कैसे खराब हो चुकी हैं, टूट चुकी हैं। जो पहाड़ का हिस्सा था वो इनके ऊपर नीचे आके गिरा, टूट टूट के ये सारी मिट्टी इनके ऊपर नीचे आके गिरी और कितनी डिस्ट्रक्शन करी है इन्होंने प्रॉपर्टी की। इसी तरह से इस फोटो को देखिए, यहाँ पे ये लैंडस्लाइड जब हुई तो इसने ये पूरी रोड ब्लॉक कर दी है। ये पहाड़ जब ऊपर से टूट टूट के आ रहे हैं तो मलबे से, मिट्टी से ये पूरी रोड ब्लॉक हो गई है। तो कितना इंफ्रास्ट्रक्चर में प्रॉब्लम आती है, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर टूट जाता है और खराब हो जाता है। तो यही है effects of landslides, loss of life and massive destruction of infrastructure. जैसे कि मैंने आपको इन फोटोज में अभी दिखाया कि कितना बड़ा लॉस होता है लोगों की जान का भी और इंफ्रास्ट्रक्चर का भी। Landslides also results in disruption of traffic by blocking roads due to debris. ये मैंने अभी आपको दिखाया कि जब लैंडस्लाइड होती हैं तो सारी रोड्स ब्लॉक हो जाती हैं और ट्रैफिक की मूवमेंट भी रुक जाती है। Now next natural disaster is forest fire. जब जंगल में आग लग जाती है तो ऐसे होता है।
The burning of forest like a wildfire is called a forest fire. तो जब फॉरेस्ट, जो जंगल होते हैं, वो उनमें आग लग जाती है और वो भी ऐसी आग होती है जिसको जल्दी से काबू नहीं किया जा सकता, वो बहुत ही लार्ज स्केल पे लगती है वो आग, उसे कहा जाता है forest fire. Forest fires occur in many places around the world where there is plenty of wood, dried leaves and forest cover that can burn themselves due to excessive heat of the sun. तो ये जो Forest Fire होती है ये हमारी दुनिया में बहुत सारे जंगलों में लगती है। वो जंगल जहाँ पे बहुत सारी वुड होगी, जहाँ पे ड्राई सूखी पत्तियाँ होंगी और ऐसा फॉरेस्ट कवर होता है जो अपने आप जलना शुरू हो जाता है क्योंकि गर्मी की वजह से, जो एक्सेसिव हीट होती है सूरज की, उसकी वजह से अपने आप आग लगती है जंगल में और वो पूरे जंगल को बुरी तरह जल जाते हैं। तो ऐसी ही एक Forest Fire लगी थी ऑस्ट्रेलिया में कुछ साल पहले और उसकी वजह से बहुत ही लार्ज स्केल पे डिस्ट्रक्शन हो गई थी, सारा जंगल बर्बाद हो गए थे। देखिए ऐसी होती है Forest Fire. इतनी ज़्यादा वुड, ड्राइड लीव्स वगैरह अवेलेबल होती हैं कि आग एक बारी अगर लग गई तो ये लगती ही चली जाती है, फैलती ही चली जाती है। इसको कंट्रोल में लाना बहुत ही मुश्किल काम है। So what are effects of forest fires? Smoke from wildfires causes air pollution and is bad for health. तो जो ये जंगल की आग से जो स्मोक निकलता है वो एक तो सारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर देता है और इसलिए जो ये बहुत ही बुरा होता है हमारी हेल्थ के लिए। जब हम उसको सांस लेते हैं ऐसी जगहों पे, इवन आसपास जगहों पे ये पॉल्यूशन हो जाता है तो सब लोगों की हेल्थ के लिए बहुत खराब होती है ये fires. Next effect is that significant loss of vegetation and wild animals. तो जब पूरा जंगल जल जाता है तो वहाँ पे जो ग्रो हुई है, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, वो तो खराब होते ही होते हैं, जो वहाँ पे एनिमल्स रहते हैं वो भी मर जाते हैं। तो ये थी forest fires. Next natural disaster is cyclone. ऐसा होता है Cyclone, देख सकते हैं आप इस वीडियो में। तो Cyclone क्या होता है? A cyclone is a violent storm that spins rapidly over the ocean near the tropics. तो Cyclone जो होता है ये बहुत ही वॉयलेंट स्टॉर्म होता है, यानी एक बहुत ही तेज तूफान होता है जो बनता है ओशंस और सीज के ऊपर। तो यानी ये कोस्टल एरियाज में आता है Cyclone.
They are always accompanied by high speed winds and heavy showers. In cyclone के साथ साथ बहुत ही तेज स्पीड की हवाएँ चलती हैं और बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा बारिश भी होती है। तो इसी वजह से स्टूडेंट्स जब ये Cyclone आते हैं तो न्यूज़ में आपने शायद सुना होगा कि वार्निंग इशू होती हैं कि कोई भी फिशरमैन सी में नहीं जाएगा फिशिंग के लिए और आसपास के जो एरियाज होते हैं कोस्टल एरियाज उन्हें खाली भी करवाया जाता है क्योंकि इतनी तेज हवाएँ और बारिश आती है कि वहाँ पे रहना मुश्किल हो जाएगा, पॉसिबल ही नहीं होता। West Bengal, Orissa, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Maharashtra, these states are prone to cyclones. क्योंकि ये सभी कोस्टल स्टेट हैं तो यहाँ पे साइक्लोन्स बहुत ज़्यादा आते हैं। तो ये देखिए, ये Cyclone के बाद की फोटोज हैं, कितनी मासिव डिस्ट्रक्शन हो जाती है Cyclone से। सारी जो प्रॉपर्टी है कोस्टल एरियाज की वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, लोगों के घर टूट जाते हैं, सारी प्रॉपर्टी टूट जाती है। तो ये बहुत ही मास डिस्ट्रक्शन देके जाते हैं ये चक्रवाती तूफान यानी cyclones. Now effects of cyclone. Cyclone causes tremendous loss of life and property. जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया है कि कितने ज्यादा लोग भी मर जाते हैं और उनके घर भी बर्बाद हो जाते हैं Cyclone की वजह से। Next, high speed winds which come along with cyclone can damage houses, telephones and other communication systems. जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस Cyclone के साथ-साथ बहुत तेज हवाएँ चलने लगती हैं, जिनकी वजह से जो लोगों के घर होते हैं वो तो टूटते ही टूटते हैं, बाकी जो कम्युनिकेशन सिस्टम होता है जैसे कि टेलीफोन हो गया, ब्रॉडबैंड सिस्टम हो गया, ये सब भी खराब हो जाते हैं, ये सभी डैमेज हो जाते हैं। And lastly, cyclone can also result in flooding in coastal areas. जैसे कि बताया था कि Cyclone के साथ-साथ बहुत ही तेज बारिश भी होती है, तो उस वजह से आसपास के इन एरियाज में फ्लडिंग हो जाती है। Let's move to next natural disaster, drought. Drought is an occurrence of little or no rain for a long period of time. तो ड्राउट क्या होता है? ड्राउट का मतलब होता है कि जब बिल्कुल भी बारिश ना आए या बहुत ही कम बारिश आए एक लंबे समय तक। और हम सबको पता है अगर बारिश नहीं होगी तो क्या नहीं होगा, तो पानी नहीं होगा। और पानी हम सबके लिए, चाहे वो ह्यूमन लाइफ हो, चाहे वो प्लांट लाइफ हो, एनिमल लाइफ हो, सबके लिए पानी बहुत जरूरी है। ड्राउट की वजह से क्या होता है, बहुत ज्यादा कमी हो जाती है पानी की। It causes extreme scarcity of water.
तो देखिए, जब ये ड्राउट यानी जब सूखा पड़ता है तो लैंड कैसा हो जाता है? Drought causes land to crack and break up. कैसे ये क्रैक्स आ गए हैं पूरी जमीन पर। So what are effects of drought? Considerable loss of vegetation and wild animal life. तो पानी की कमी के कारण बहुत सारे पेड़ पौधे सूख जाते हैं और एनिमल्स भी मर जाते हैं। जो जंगल में वाइल्ड एनिमल्स होते हैं वो भी मर जाते हैं। Land becomes unfit for farming. जब जमीन पर क्रैक्स डेवलप हो गए हैं, वो टूट गई है जमीन, तो उसमें वेजिटेशन, उसमें फार्मिंग नहीं की जा सकती है, वो अनफिट हो जाती है एग्रीकल्चर के लिए। This results in shortage of food leading to famine. तो इसकी वजह से क्या होता है, फूड की कमी हो जाती है, शॉर्टेज हो जाती है। जब कुछ ग्रो हो नहीं पाएगा तो शॉर्टेज हो गई, जिससे भुखमरी हो जाती है। तो स्टूडेंट्स, ये हमने पढ़े सारे Natural Disasters. अब हम इस चैप्टर के करेंगे कुछ Important Questions. Question 1, disasters can be dash, natural only, man made only, natural और मैन मेड और none of these. Answer is natural और man made. Next, a dash is an undersea earthquake. Options cyclone, tsunami, landslide और volcanic eruption. Yes, answer is tsunami. हमने पढ़ा था कि सुनामी को अंडरसी earthquake भी कहते हैं। Magma flows out in a dash, landslide, flood, volcano eruption और cyclone. Answer is volcanic eruption. Volcano जब इरप्ट होता है, जब मैग्मा बाहर आता है, जिसे कहा जाता है lava. A dash causes a storm over the oceans near tropics. Volcano, cyclone, flood और forest fire. कौन सा Natural Disaster स्टॉर्म यानी तूफान लाता है ओशंस के ऊपर? Answer is cyclone. Next, waterborne diseases are common during dash. Is it floods, volcano, landslide or cyclone? Yes, answer is floods.
A sudden shaking of Earth's surface is called dash. Options: volcano eruption, earthquake, floods or landslide. Yes, answer is earthquake. तो स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा चैप्टर Natural Disasters अच्छे से समझ आ गया है। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल LearningNotebook को अभी सब्सक्राइब करें and do share my videos and my channel with your friends and family. Thanks for watching. See you in the next video. Bye bye.